अब आपने कहा था कि सांप और नेवले का जिक्र किया था, तो फिर इकट्ठे हो जाएंगे। आपने कहा कि मैं दलित चेहरे को मुख्यमंत्री बनते हुए देखना चाहता हूं। आज आप भी अभी भी आप अभी भी अपने बयान पर कायम हैं?
नवप्रभात जी भी हैं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कायम हूँ।
किसको बना रहे हैं आप? तो ये 2022 में दलित चेहरा हो सकता है कोई सीएम? हरक सिंह रावत कैसे नेता है? बैक डेट बैक डोर से एंट्रियां, आरोप लगा रहे हैं आप, सबूत है आपके पास? आप तो उत्तराखंडियत की जिक्र करते हैं, लेकिन फिर भी बड़ा हटके सवाल है, कुमाऊं या गढ़वाल? पहले की तरह कुंवर प्रणव सिंह कैसे नेता हैं और सुबोध उनियाल जी?
गढ़ गढ़ कुमाऊं होगा। देखिए, सुबोध उनियाल जी में मिनिस्टर मुझको अच्छा दिखाई देता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं दो कदम, मैं हूं आपके साथ तिलक चावला। आज बात होगी उत्तराखंड में एक ऐसी शख्सियत की जो वैसे किसी परिचय के मोहताज नहीं। उत्तराखंड कांग्रेस के सबसे बड़े चेहरे, सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री और 2022 में कांग्रेस के मुख्यमंत्री पद के चेहरे भी दावेदार के रूप में। जी बिल्कुल सही पहचाना आपने। हम बात कर रहे हैं हरीश रावत जी की। रावत जी बहुत बहुत स्वागत है News World India में आपका।
बहुत धन्यवाद।
तो दो के दम में मेरे साथ मेरे सहयोगी ब्यूरो चीफ हरिद्वार अजीम भी सवाल करेंगे और जवाब मांगेंगे हरीश रावत जी से। रावत जी, मैंने शुरुआत में कहा कि सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत जी और कांग्रेस के मुख्यमंत्री पद के दावेदार, मैंने गलत तो नहीं कहा?
आपने तकनीकी रूप से गलत कहा।
गलत कहा, आप सुधार कर दीजिए।
मैं कांग्रेस का व्यक्ति मुख्यमंत्री बने 2022 में, उसके, उसका दावेदार हूँ। उसका, हाँ, कि भाई 2022 में कांग्रेस का आदमी मुख्यमंत्री बने, ये इसका दावा लेकर के मैं लोगों के बीच में जा रहा हूँ।
उसके दावेदार। आपके सवालों के जवाब के कायल मैं बहुत पुराना हूं और मैं वहीं से शुरुआत करूंगा आपसे। आ, आपने तमाम आरोप प्रत्यारोप के इतर एक गंभीर आरोप सरकार के ऊपर लगाया जो अखबारों की सुर्खियां भी बन रहा है। बैक डेट बैक डोर से एंट्रियां, आरोप लगा रहे हैं आप, सबूत है आपके पास?
बिल्कुल है सबूत।
क्या सबूत है आपके पास?
आप इतवार के दिन, क्या इतनी काम करने वाली सरकार है कि इतवार के दिन आप ऑफिस खुलवा करके और उन्हीं अधिकारियों को क्यों आप ला रहे हैं जिनके वहाँ जियो निकल रहे हैं, जिनके वहाँ ट्रांसफ़र हो रहे हैं, पोस्टिंग हो रहे हैं या नियुक्तियाँ हो रही, वही अधिकारी सचिवालय में बैठे दिखाई दे रहे हैं और सर्कमस्टेंशियल एविडेंस चीख चीख करके कह रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि जिनको पॉलिटिकल नियुक्तियाँ दी गई है वो फेसबुक में डाली आचार संहिता के बाद की डेट में रहे। जब वो पहले नियुक्त हो गए थे तो पहले क्यों नहीं डाला उन्होंने?
सबसे ज्यादा खेल किस विभाग में हुआ?
तो मतलब जब वो चाहे इन्होंने कम से कम 200 अभी तक पॉलिटिकल नियुक्तियाँ की हैं, जिनमें चेयरमैन पद के भी लोग हैं, मंदिर बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति के हैं और लोगों के हैं।
जी।
तो वो सब लोगों की जो है वो लोग अपने फेसबुक में डाल रहे हैं कि, और वो डेट जो है आचार संहिता के बाद की है। उनके प्रशंसक उनको बधाई के संदेश का जो पोस्टर लगा रहे हैं वो बाद में दो दिन बाद लग रहा है। तो अब ये चीज़ें कह रही हैं कि इसमें ये बाद में हुई नियुक्तियाँ है। दो मिनट, इसी तरीके से और प्रमाण है। और सबसे बड़ा, बड़ा प्रमाण ये है कि आपने जो नियुक्तियां की हैं उन या ट्रांसफ़र किए हैं, उनमें लिखा है अध्यापक एक, जिले दो, और उसमें लिख दिया है कहीं भी
नियुक्ति हो जाएगी।
कहीं भी नियुक्ति, जहाँ स्कूल खाली है वहाँ नियुक्ति ले ली।
अच्छा, कई कई अध्यापक ऐसे हैं जिनको छह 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 जगह ऑप्शन दिए गए हैं कॉलेज।
हाँ, वही वही मैं कह रहा हूँ। यही सब चीज़ें चीख चीख करके कह रही हैं कि कुछ गोलमाल है। यदि ये रूटीन तरीके से आया होता मामला ट्रांसफ़र का, तो उसमें स्पष्ट लिखा जाता है कि कहाँ नियुक्ति होगी।
हम्म। शिक्षा मंत्री सवालों के घेरे में।
पूरी सरकार सवालों के घेरे में, क्योंकि बिना सरकार के, बिना मुख्यमंत्री की सहमति के ऐसा ऐसी हिम्मत कोई नहीं कर सकता है।
जी। लेकिन शिक्षा मंत्री ने साढ़े चार साल कहा कि मैंने एक भी ट्रांसफर नहीं किया, मेरा रिकॉर्ड देख लीजिए, और अब एकाएक जिस तरह के ट्रांसफर हो रहे हैं वो कहीं ना कहीं सवाल खड़ा करते हैं सरकार के ऊपर। कौन लगता है आपको कि इस पूरे खेल का खिलाड़ी कौन लगता है आपको?
खेल के खिलाड़ी दोनों हैं,
दोनों शिक्षा मंत्री,
क्योंकि न तो मंत्री की सहमति, बिना मुख्यमंत्री की सहमति के ऐसा हो नहीं सकता, और न बिना मंत्री के चाहे ऐसा हो सकता।
हम्म, यानी आप ये कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री दोनों इसमें मिली भगत है।
मिली भगत।
आपने आज मदिरा का भी जिक्र किया, शराब का।
मैंने उससे पहले किस तरीके से इनकन्वीनियंट, असुविधाजनक जो ऑफिसर साबित हो रहा था, वो कह रहा था आप जो ओवरसीज लीकर का काम इसको अपने कुछ चहेतों को देना चाहते थे, उसमें वो रोड़ा बन रहा था।
हम्म,
तो उस व्यक्ति को हटा करके जिस प्रकार एक ऐसे व्यक्ति को दायित्व दिया गया, दोनों सचिव और कमिश्नर का, ताकि कोई दिक्कत ना आए, स्मूथली सब काम हो जाए।
जी,
और उसके बाद उसके बाद आदेश निकल गए।
कौन था वो?
मैं नाम काहे के लूँगा, अधिकारी का नाम लेने की परंपरा कांग्रेस में नहीं है।
नहीं, वो अधिकारी तो आपके साथ भी रहे होंगे ना।
न रहे हों, लेकिन गड़बड़ तो आज करवाई जा रही है उनसे।
हम्म, नहीं, आरोप लगा रहे हैं आप, अधिकारी का नाम भी नहीं ले रहे।
नाम लेने की परंपरा नहीं है।
हम्म।
कुछ संसदीय परंपराएं होती हैं, उनका पालन करना चाहिए। और फिर कुछ आपके लिए भी तो खोजना पड़ेगा न,
जी।
राहुल जी आप पहले राहुल जी पहले आप।
कुछ आपके लिए भी तो छोड़ना पड़ेगा। हमने आपके लिए छोड़ दिया कि आप नाम पता आप ढूंढें, और इसमें कम से कम सौ करोड़ का घोटाला है।
सौ करोड़ का, सौ करोड़ का घोटाला।
तीन साल के लिए आप जो है ओवरसीज शराब का काम दे दे रहे हैं।
जी।
जो शराब यहाँ बिकेगी उत्तराखंड के अंदर ओवरसीज, उसको सब काम दे दे रहे हैं। तो अब ये छोटा मोटा काम, छोटा मोटा मामला थोड़ी है।
ऐसे ही आरोप आपके ऊपर सरकार में रहते हुए लगाए गए।
हमारे ऊपर ऐसा कभी ऐसा आरोप नहीं लगा और न ऐसी स्थिति आई। हमारे ऊपर एक आरोप लगा कि एक अरुचिकर ब्रांड हमने हमारे जब समय में ज़्यादा प्रचलन में आया, डेनिस।
हम्म। जी। जी।
मगर डेनिस एक नियम के तहत बिक रही थी, और डेनिस यदि इतना ही खराब ब्रांड था या इतना ही अपवित्र मामला था तो बीजेपी के समय में भी तो डेनिस बिक रही है। और नहीं, वो मैं कह रहा हूँ आज किसके नाम से बुलाएंगे?
उन्होंने तो आपके नाम से उस ब्रांड को बुलाना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि डेनिस मतलब अर्धा।
आज तो आर्मी की कैंटीनों में डेनिस बिक रही है।
हम्म।
तो उस समय की डेनिस जहर थी और इस समय की बीजेपी के समय की डेनिस अमृत है।
तो आप चुनौती दे रहे हैं कि सत्ता में आएंगे तो आप जांच करवाएंगे मामले की?
हम इन सब गड़बड़ घोटालों की सबसे बड़ी बात यह है, बल्कि हम तो चाहते हैं कि इलेक्शन कमीशन कंप्यूटर सीज करवाए, सब कंप्यूटर, क्योंकि डिजिटल है मामला, तो कहीं न कहीं ये चीज़ें इनिशिएट हुई होंगी, तो डेट पता चल जाएगी कहाँ इनिशिएट हुआ, कब इनिशिएट।
हम्म। नहीं तो आप सत्ता में आएंगे, जांच करवाएंगे कि नहीं?
बिल्कुल करवाएंगे, बिल्कुल करवाएंगे और ऐसे चेहरों को सामने लाएंगे।
ऐसे चेहरों को सामने। लेकिन उत्तराखंड का इतिहास है कि कोई भी जांच आज तक पूरी नहीं हुई। आप तिवारी जी के छप्पन घोटालों का जिक्र हुआ, फिर एक सौ छप्पन घोटालों का जिक्र आपने किया।
नहीं बा ना ना, हमने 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 सात जांचें करवाई, सात के साथ पूरी हुई। हमने ये तो जांच, ये तो ये तो जांच करवाने वालों पर है कि आपका इरादा क्या है।
कौन मंत्री जेल में गया?
यदि आप हशप करने के लिए कर रहे हैं तो उसका कोई नतीजा नहीं निकलेगा।
नहीं आ, जी।
यदि आप जांच में जो है चीज़ों को <coughs> चीज़ें स्पष्ट हों, अच्छे इरादे से कर रहे हैं तो नतीजे निकलेंगे।
हम्म। लेकिन आपने जांच का जिक्र कर लिया तो एक पुराना किस्सा याद आ गया ढैंचा बीज प्रकरण को लेकर, जिसमें कहा गया कि मंत्री की तरफ से कि बचाने की कोशिश की गई पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी को।
हम्म? देखिए, वो मामला जो है
जी।
बहुत स्पष्ट नहीं था।
और आप बिना तथ्यों के यदि ये कह दें कि दंडित कर दिया जाए,
हम्म। मतलब कांग्रेस के पास तथ्य नहीं थे जो आरोप लगाए थे।
नहीं, कांग्रेस के पास नहीं है। जो फाइल आई थी मेरे पास, आखिर सरकार तो फाइलों में चलेगी ना।
जी।
जो फाइल मेरे पास आई थी वो फाइल त्रिवेंद्र सिंह जी की संलिप्तता को, सचिव की संलिप्तता को नहीं कहती थी। वो केवल डायरेक्टर, हाँ, डायरेक्टर लेवल पर परचेज में कुछ क्वालिटी के संबंध में कंप्रोमाइज़ की बात थी।
मतलब त्रिवेंद्र जी पाक साफ थे,
तो हाँ, तो इसलिए केवल त्रिवेंद्र सिंह मंत्री थे उसके और हमारे पॉलिटिकल राइवल है, मैं उनको फिक्स करूँ, ये मेरी नियति नहीं।
यानी त्रिवेंद्र जी पाक साफ थे। हम्म। जी। चाय पीजिए सर, चाय की चुस्कियों के साथ कुछ गर्मा गर्म सवाल भी हो रहे हैं और आनंद आ रहा है।
हाँ हाँ, बड़ा आनंद आ रहा है।
पुराने आ, कई किस्से भी।
और गुड़ गुड़ जो खा रहा हूँ वो भगवानपुर का है।
अच्छा, भगवानपुर का, मतलब आप आ, अजीम भाई आपकी तरफ इशारा कर रहे हैं, तो गुड़ वाला सवाल भी पूछ लीजिए रावत जी से। गुड़ से जुड़ा हुआ सवाल जो हरिद्वार की सियासत से जुड़ा हुआ है, वो सवाल वो कह रहे हैं कि पूछे जरा।
रावत जी, सबसे पहले तो क्या चुनाव हरिद्वार से हरिद्वारी लाल जी लड़ेंगे इस बार?
हरद्वारी लाल का संबंध हरिद्वार से प्यार, मोहब्बत, सहयोग, समर्थन, विकास का है। उपचुनाव लड़ने का संबंध नहीं। हम लोकसभा का चुनाव नहीं लड़े, जबकि मैं जानता था मेरी बहुत अच्छी स्थिति है। लोगों ने कुछ सवाल उठाए, हमने कहा नहीं, हम अपने प्यार में क्यों दरार आने दें। लेकिन चुनाव नहीं लड़े, मगर हरिद्वार से हमारा संबंध निरंतर बना रहा। इस समय भी जब कांग्रेस वहाँ बिल्कुल उखड़ी उखड़ी सी नजर आई, तो मैंने अपने बेटे और बेटी को लगाया काम पर करने पर। और जब अब उनकी टिकट की बात आई, मैंने कहा भाई यदि कोई लोकल आदमी जीत सक रहा होगा तो पहले उसको देंगे टिकट।
हम्म। तो मतलब इस बार आप चुनाव नहीं लड़ेंगे,
तो लड़ेंगे यदि पार्टी कहेगी।
पार्टी कहेगी। आज टिकट बांटने वाला कह रहे हैं कि पार्टी कहेगी तो मैं चुनाव लड़ूंगा,
नहीं, देखिए नेता हमारे विषय में तो जो निर्णय लेगी पार्टी लेगी, क्योंकि यदि मैं
लेकिन प्रशंसक नाराज हो जाएंगे, कहेंगे रावत जी चुनाव नहीं लड़ेंगे, ऐसा कैसा हो सकता है?
नहीं, अब ये सोचने की, ये तो पार्टी को निर्णय करना है ना। यदि मैं नहीं, एक स्थिति के बाद आप अपना निर्णय, अपनी चाहत पार्टी पर नहीं थोप सकते।
आपका कोई निर्णय नहीं है। हम्म।
आपको पार्टी की चाहत हरीश रावत कहना बनना पड़ेगा।
हरीश रावत बनना पड़ेगा। आप तो उत्तराखंडियत की जिक्र करते हैं, लेकिन फिर भी बड़ा हटके सवाल है, कुमाऊं या गढ़वाल, या दोनों जगह पहले की तरह?
गढ़ गढ़ कुमाऊं।
गढ़ कुमाऊं।
संकेत क्या है?
हम्म?
संकेत क्या है?
संकेत, हम यदि कुमाऊं से लड़ेंगे तो बिना गढ़वाल के प्यार और स्नेह, समर्थन, आशीर्वाद के थोड़ी लड़ेंगे, और यदि गढ़वाल से लड़ेंगे तो बिना कुमाऊं के समर्थन और आशीर्वाद के बिना नहीं बनाएंगे।
हम्म। यानी
और उसमें जो है हरिद्वारी लाल का समर्थन ना हो तो फिर कैसे काम चलेगा?
हम्म।
हरिद्वार तो चाहिए चाहिए, हरिद्वार हमारा एसेंशियल पार्ट है। हम तो तीनों को जोड़ करके तीनों की भावना से चुनाव लड़ेंगे। ये अलग बात है कि चुनाव एक ही जगह से लड़ा जा सकता है। पिछली बार मैंने दो जगह से लड़ने की गलती कर दी।
जी।
मैं हाँ, गलती थी, वो गलती थी।
गलती थी वो आपकी।
तो मैं खुद था, मैं खुद था।
वो गलती का गुनहगार कौन था? कहा गया कि रावत जी आप अपने ऊपर अपने ऊपर ले लेते हैं हर बात को, कोई तो रणनीतिकार था ना आपका।
वो नहीं, वो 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 निर्णय वो निर्णय में ना वो ना वो निर्णय मेरा था और मैंने वो निर्णय एक रणनीति के तहत लिया था। मैंने कहा नहीं, मुझे हरिद्वार से भी लड़ना चाहिए, नहीं तो बसपा का
हम्म।
बसपा आगे बढ़ सकती है। और मैंने उधम सिंह से नगर से लड़ने का इसलिए लिया, वहाँ कांग्रेस बहुत कमज़ोर स्थिति में आ गई थी।
हम्म। जी।
तो मैंने ये सोचा कि जो कभी कांग्रेस का मायका था उधम सिंह नगर, वहाँ मैं उस सीट से लड़ूं जिस सीट में हम नहीं जीत रहे।
हम्म।
और हरिद्वार में भी मैंने उस सीट को छांटा जिस सीट से हम कभी नहीं जीते थे।
आपको हराया किसने वहां पर?
लेकिन गलती गलती ये होगी, गलती ये होगी, मैं प्रचार करने तो जा ही नहीं पाया।
आपको वहां पर हराया किसने? नहीं, आपको हराया किसने वहां पर?
अब मैं उन कैसे कहूँ कि किसने हराया, जब मैं प्रचारी जब जब मैं प्रचार ही करने नहीं गया
नहीं, कांग्रेस ने या बीजेपी ने?
हम्म।
तो किसको कहूँ? जब मैं गया होता तब तो मैं किसी से शिकायत भी करता।
जी।
रावत जी, आप दो दो सीट से चुनाव लड़े हैं, हरिद्वार ग्रामीण से और किच्छा से।
हाँ?
वहां पे दोनों को आप जो है 2017 में कांग्रेस ने हराया या बीजेपी ने?
हारा तो मैं बीजेपी से ही।
बीजेपी से हारे, लेकिन हराया कांग्रेसियों ने।
नहीं, मैं नहीं जानता, मैं नहीं जानता। देखो, मेरे पास कोई औद्योगिक सूचना नहीं है।
अच्छा, एक चर्चा और है सर, छोटे छोटे सवाल क्योंकि वक्त भी आपके पास कम है।
और हो सकता है हो सकता है कुछ लोगों का दिल दुखा हो, उन्होंने कहीं अपना दुख प्रकट कर दिया हो, वो वो बातें चलती रहती हैं राजनीति में।
हम्म। अच्छा, वो पुराने जख्म नहीं कुरेदूंगा मैं, लेकिन आ, एक चर्चा और उठ रही है, कहा यह जा रहा है कि अगर पुष्कर सिंह धामी चेहरा है तो हरीश रावत भी कांग्रेस के चेहरा है।
हाँ,
लोग मानते हैं, आप नहीं मानते, लेकिन कांग्रेस के घर के भीतर ही लोग मानते हैं कि हमारा सबसे बड़ा चेहरा उत्तराखंड में हरीश रावत ही है। तो हरीश रावत खटीमा क्यों नहीं जाते? दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
देखिए, ये परंपरा नहीं रही है, इससे कटुताएं पैदा होती हैं।
जी। हम्म।
और राजनीति में जो असली सवाल होते हैं वो गौण हो जाते हैं।
फिर एक फाइट पर एक
मगर हाँ, मगर यदि पार्टी कहेगी तो खटीमा भी मेरे लिए कोई
दूर नहीं है, किच्छा के नजदीक ही है।
दूर नहीं। नहीं, मैंने कहा कहीं भी हम तो बाबा हैं, जहाँ भट कह दिया वहीं अपना त्रिशूल गाड़ देंगे।
ठीक, अब मैं कुछ और महत्वपूर्ण सवालों पे आ रहा हूँ। पुरानी बिसरी बातें याद दिलाऊंगा, उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ शुरू में ही। आ, एक बार मैंने आपसे इंटरव्यू में सवाल पूछा था और मैंने कहा था कि वो एक पुराना शेर है, हमें तो अपनों ने लूटा गैरों में कहाँ दम था, मेरी किश्ती डूबी वहां जहां पानी कम था। शायद आपको याद हो। वो किश्ती डुबाने वाले दोबारा किश्ती पर सवार होना चाह रहे हैं, क्या आप सवार करेंगे?
बिल्कुल कोई बात नहीं, गलती सुधारने का मौका सबको दिया जाता।
कोई बात नहीं।
हम किसी से द्वेष भाव नहीं रखते। मेरा अपना मानना है कि राजनीति में द्वेष का कोई स्थान नहीं है, असहिष्णुता असहिष्णुता का कोई सिद्धांत।
जिन्होंने आपके साथ बेवफाई की, आपकी सरकार को गिराया, जो जिनको आपके समर्थकों ने कहा वो गद्दार हैं, धोखेबाज हैं, आप उनको साथ ले लेंगे?
देखो वो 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 सब है, यदि वो अपनी गलती स्वीकार करते हैं, कहते हैं हमसे गलती हुई, तो लोकतंत्र के अपराधी हैं, वो मेरे अपराधी थोड़ी है, वो लोकतंत्र के अपराधी हैं।
हम्म,
यदि वो कहते हैं हमसे गलती हुई तो ओके फाइन, आओ
वापिस आ जाओ, आप वेलकम कर रहे हैं।
आओ। हम ये रथ को लिए हुए लोग हमको दिखा रहे हैं कि हरीश रावत रोक रहा है, उसको हम पीछे रख देंगे।
हम्म, पीछे रख देंगे आप।
लेकिन लोकतंत्र के लिए लोकतंत्र से जरूर माफी मांगनी पड़ेगी, उत्तराखंड से जरूर माफी मांगनी,
नहीं, लोकतंत्र से या हरीश रावत जी से?
उत्तराखंड से और लोकतंत्र से।
उत्तराखंड से और लोकतंत्र से। आपने कहा था कि सांप और नेवले का जिक्र किया था, तो फिर इकट्ठे हो जाएंगे।
हम्म?
सांप और नेवले का भी जिक्र किया था ना आपने?
मैंने नहीं कहा था, ये किसी और ने कहा था।
ओके।
और मेरा अपना मानना है राजनीति के अंदर कोई सांप और नेवला नहीं। हम भाजपा को भी ऐसा नहीं मानते, हम किसी को त्याज ही नहीं मानते कि हम नहीं छुएंगे, हम ये हैं, क्योंकि ये सब संसदीय लोकतंत्र में अस्वीकार्य है।
हम्म। हम्म। जी।
केवल सिद्धांतों की बात है, हमारा सिद्धांत मेल नहीं खाता, हम अपने सिद्धांत की बात करेंगे, वो अपने सिद्धांत की बात करेंगे।
हम्म। हम्म। लेकिन उनकी विचारधारा तो कांग्रेसी रही ना पुरानी।
अब क्या रही ये तो भगवान जाने, क्योंकि यदि कांग्रेसी रही होती तो हमारी तरीके से एक जगह पर खूंटा गाड़ करके बैठे रहते ना।
हम्म। खूंटा डाल देते।
हमने भी तो उतार चढ़ाव सब देखे, लेकिन एक जगह रहे खूंटा गाड़ करके।
हम्म। हम्म। अच्छा, एक सवाल मैं
तो तो इसलिए सिद्धांत समय के साथ नहीं बदलते, सिद्धांत तो शाश्वत होते हैं और उनमें यदि कोई बदलाव करना है तो उसके लिए वाजिब कारण होने चाहिए, वाजिब समझ होनी चाहिए।
हम्म।
और आप एक दिन एक चुनाव के वक्त में एक समझ, दूसरे चुनाव के समझ में दूसरा सिद्धांत, ये नहीं कर सकते।
हम्म। आपने कहा कि मैं पीछे लठ पीछे खींच लूंगा अगर पार्टी ये चाहेगी वो लोकतंत्र से माफी मांग ले, आने के लिए वेलकम. आप पहले चाय पी लीजिए, फिर मेरा अगला सवाल।
नहीं नहीं, बताइए बताइए।
हरक सिंह रावत कैसे नेता हैं?
मैं एक बात कहना चाहता हूँ, राजनीति में स्थिर चित्त होना बहुत आवश्यक है।
हम्म।
महत्वाकांक्षाएं आदमी को पुश करती हैं, अच्छी बात है,
हम्म।
मगर महत्वाकांक्षा के लिए जिस प्लेटफॉर्म पर खड़े हो उसी को तोड़ा नहीं जाता है, उसको मजबूत किया जाता है ताकि उसके सहारे आप ऊपर उठ सको, नहीं तो खट अंगूर खट्टे वाले भाव हमेशा बने रहेंगे।
हम्म। मैं आपके सवालों का कायल रहा हूं, लेकिन मेरा सवाल घुमा गए आप। आपके जवाब का मैं कायल रहा हूं, आप मेरा सवाल घुमा गए।
मैं मैंने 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 कहा ना, आज जो अंगूर खट्टे वाली भाव है, यदि हरक सिंह रावत कांग्रेस में रहे होते
हम्म। हम्म।
तो हरीश रावत ने तो एक बार, समय मेरा साथ थोड़ी दे रहा था, समय उनका साथ दे रहा था, मगर उन्होंने समय की प्रतीक्षा नहीं की।
हम्म। समय की प्रतीक्षा नहीं की,
और आज वो लाइन में यहाँ भी आएंगे तो बहुत पीछे खड़े होंगे और वहाँ भी है तो बहुत पीछे खड़े हैं,
पीछे खड़े हैं। मतलब ये आप कह रहे हैं कि अगर आएंगे भी तब भी पीछे ही खड़े होंगे आप।
कोई सवाल पैदा नहीं होता। नई परिस्थितियों में नई लीडरशिप इमर्ज कर गई है।
हम्म।
क्या यशपाल आर्य जी ने समय को भाग लिया?
आ, आज आज हमारे बाद यदि कोई दिखाई देता है तो बहुत सारे लोग हैं, जैसे जैसे प्रीतम सिंह जी हैं, गणेश गोदियाल जी हैं, जिस तरीके से वो इमर्ज कर रहे हैं, किशोर उपाध्याय जी भी हैं, मैं उनमें उनको भी गिनता हूँ, और हमारे यशपाल आर्य जी हैं, प्रदीप टमटा जी हैं।
कौन? जैसे कि प्रीतम सिंह जी हैं, हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे पास there are lot of leaders जो जिनमें कैपेसिटी है, who can lead the party.
आपने कहा कि मैं दलित चेहरे को मुख्यमंत्री बनते हुए देखना चाहता हूं। आज आप भी अभी भी आप अभी भी अपने बयान पर कायम हैं?
Navprabhat ji भी हैं। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कायम हूँ।
किसको बना रहे हैं आप?
ये मेरी आकांक्षा है कि मेरे जिंदा रहते, राजनीति में सक्रिय रहते, कोई दलित का बेटा, शिल्पकार का बेटा उत्तराखंड का मुख्यमंत्री बने।
हम्म। तो प्रदीप टमटा को आप आगे कर रहे हैं।
एक सामाजिक समरसता के क्षेत्र में
हम्म।
ये बड़ी क्रांति होगी, क्योंकि उत्तराखंड जैसे सवर्ण डोमिनेटेड स्टेट में यदि एक दलित व्यक्ति मुख्यमंत्री होता है तो it will be a sea change.
प्रदीप टमटा का नाम आगे कर रहे हैं आप।
और लोग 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 उत्तराखंड लो, लोग उत्तराखंड के अंदर उत्तराखंड के प्रशंसा में गीत गाएं।
आप एक तीर से चार शिकार करते हैं। आप प्रदीप टमटा का नाम ले रहे हैं, मुझे लगता है मुझे लगता है आप प्रदीप टमटा का नाम आगे कर रहे हैं।
देखिए, मैं उस हर व्यक्ति का नाम मेरे स्मरण में है जिसमें ऐसी संभावना है, और मैं, मैं उन संभावनाओं को तराशूंगा, तराशूंगा।
हम्म, संभावना है। प्रदीप टमटा में है, प्रदीप टमटा में है,
जिसमें भी संभावना होंगी उन संभावनाओं को तराशना मेरा दायित्व है।
तो 2022 में दलित चेहरा हो सकता है कोई सीएम?
देखिए, 2022 में इतना बड़ा परिवर्तन लाने के लिए
हम्म,
हमको मैंडेट का इंतजार करना पड़ेगा, बड़े मैंडेट का।
हम्म,
और मैंडेट क्या है, स्थितियां क्या है, सबका आकलन करना पड़ेगा। लेकिन 22 हो या 27 हो, हम्म, और या और कुछ आगे पीछे हो, वो ये चीज़ें संभव बनाई जाएंगी।
हम्म, हम्म,
और हमने <coughs> उत्तराखंड की शांत राजनीति में बहुत सोच विचार करके ये गेंद उछाली है।
गेंद उछाली आपने, निशाने पर लगेगी,
हाँ, अब एक अब कहीं न कहीं गोल पोस्ट में जाएगी
जाएगी पक्का, आपको यकीन है?
पक्का।
राहुल जी, कांग्रेस जहाँ भी कमजोर होती है वहाँ बड़े बड़े वादे करती है, बड़े बड़े वादे करती है जहाँ भी कमजोर होती है।
हम्म,
जैसे uttar pradesh में है, आज कांग्रेस को एक बड़ा पश्चिम uttar pradesh में झटका लगा है। कांग्रेस नेता जो है, राष्ट्रीय सचिव भी हैं इमरान मसूद जी, उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी है। वहां पर महिलाओं को प्रियंका गांधी ने 40% भागीदारी का, टिकटों में भागीदारी दी, कहा कि 40% टिकट दिया जाए।
देखिए, ये
क्या उत्तराखंड में मजबूत है, यहाँ महिलाओं को 40% नहीं दिया जा सकता?
देखिए प्रियंका जी ने, आप उनके कथन को लॉजिकली देखिए, उसके दो पार्ट हैं। एक तो है यूपी पॉलिटिक्स, दूसरा है उसका नेशनल प्रोस्पेक्टिव। आप यदि नेशनल प्रोस्पेक्टिव में देखिए, जैसे इंदिरा जी के गरीबी हटाओ के नारे ने रातों रात सब गरीबों को दूर नहीं कर दिया, सबकी गरीबी दूर नहीं कर दी, मगर उससे राष्ट्र नेशनल नैरेटिव बन गया कि गरीबी हटनी है।
हम्म,
जैसे मायावती जी जब मुख्यमंत्री बनी, मैंने स्वागत किया उसका।
हम्म,
ये सवाल ये नहीं था कि हमारी विरोध की वाली बन गई, सवाल ये था कि एक उससे नया इतिहास, एक नया वो बना, जबकि उससे पहले कांग्रेस दो दलितों को मुख्यमंत्री बना चुकी थी।
लेकिन नहीं, नहीं, अजीम
हाँ,
उत्तरा उत्तराखंड में
ये कहना चाह रहे हैं।
जगन्नाथ पहाड़िया जी को उनको मुख्यमंत्री बना, मैं एक सेकंड, बना चुकी थी।
कितनी प्रतिशत भागीदारी होगी महिलाओं की?
लेकिन uttar pradesh जैसे राज्य में दलित का मुख्यमंत्री होना एक ऐतिहासिक घटना थी। तो इसी प्रकार से जो है प्रियंका जी ने जब रा, जब राजीव गांधी जी ने महिलाओं के लिए आरक्षण किया पंचायतों में, तो वो एक ऐतिहासिक घटना थी। आज उस इतिहास का पर, पर, परिणाम है कि देश दुनिया के अंदर सबसे महिला रिप्रेजेंटेटिव चुनी हुई प्रतिनिधि भारत में है।
हम्म,
तो एक चेंज द डायनेमिक्स। तो उसी तरीके से 21वीं सदी में महिला सक्षमता का द्योतक है जो कुछ प्रियंका गांधी ने कहा है, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ।
हम्म, लड़ सक लड़की हूँ लड़ सकती हूँ।
इससे न केवल बूढ़ी हड्डियों में जान आई है, इससे जो जवान आने वाली पीढ़ियां हैं उनके लिए एक प्रेरणा का मापदंड बना है।
हम्म। नहीं नहीं, अजीम जी की चिंता ये थी कि रावत जी चालीस फीसदी टिकट दिलवाएंगे ना उत्तराखंड में,
अब ये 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 देखो, मैंने कहा ना कि गरीबी हटाओ का नारा दिया, गरीबी तो आज भी स्ट्रगल कर रही है, आज भी सब सारी गरीबी दूर नहीं हुई, लेकिन गरीबी हराओ नेशनल पॉलिटिक्स का, नेशनल पॉलिसी का हिस्सा बन गया।
तो फिर ये नारा ही रहेगा क्या? रावत जी प्रियंका जी का सपना साकार कर देंगे यहाँ पर उत्तराखंड में चालीस फीसदी टिकट?
ये पॉलिटिकल स्पिन है।
स्पिन है।
आप uttar pradesh के अंदर ये मुमकिन था,
हम्म। हम्म, उत्तराखंड में नहीं है,
लेकिन उत्तराखंड के अंदर छोटा राज्य है।
हम्म।
हम यदि 40% महिलाएं हमको मिल जाएं, हम तो कह रहे पचास प्रतिशत मिल जाए, पचास प्रतिशत, लेकिन जीतने की स्थिति में होंगी।
हम्म।
तो यदि जीतने की स्थिति में जो महिला होगी, हम तो यहाँ तक भी अब हमारी सोच कर रही है कि हमारे लीडर ने कहा है यदि कोई महिला 20 भी है तो उसको 21 पर लाने के लिए हम काम करेंगे।
हम्म। हम्म। मैं बिल्कुल छोटे-छोटे सवाल आपसे अब, क्योंकि वक्त इजाजत नहीं दे रहा।
हाँ, मगर म, म, मगर मगर कोई महिला 17-18 पर होगी तो हम उसको 21 नहीं कर सकते ना, सीट हार जाएंगे।
हम्म।
तो सरकार बनाना लोकतंत्र के अंदर प्रत्येक राजनीतिक दल का पहला कर्तव्य है।
मैंने दो साल पहले आपसे एक सवाल पूछा था, उसका जवाब आपने नहीं दिया था। मैंने पूछा था आपसे कि 2016 में जब आपके पीठ में खंजर घोपा था सरकार की, तो वो खंजर किसके हाथ में था? वो आपने बताया नहीं था तब भी, आज तो बता दीजिए।
एक
वो खंजर तो था किसी के हाथ में,
एक हिडन पर्सनैलिटी, एक नहीं है, मगर मोहरे कोई और थे, पर्सनैलिटी कोई और थी।
हिडन, हम्म, जैसे कि
ठीक है, आप कुछ कुछ देश के समझने के लिए सोच लेते हैं, क्योंकि राजनीतिक देश देश के प्रदेश के राजनीतिक इतिहास में एक अभूतपूर्व घटना थी कि आपने एक चलती हुई गवर्नमेंट को गिरा दिया और वो भी स्टिंग का बहाना लिया, स्टिंग कुछ नहीं, जिस जिसके वहां से आप दल बदल करवा रहे हैं, है?
आज तो बता दीजिए। नहीं, मैं तीन साल से वो सवाल का जवाब अभी तक नहीं मिला, मैं समझ नहीं पाया वो। हम्म। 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 हम्म।
उस वो उसे कह रहे हैं बकरियां मेरी चोरी जा रही हैं और मुकदमा भी थानेदार मेरे ऊपर लिख रहा है। तो आ, मैं मैं कह रहा हूँ कि
तो आप उन्हीं को वापस लाने की बात भी कर रहे हैं।
राहुल जी, स्टिंग की बात, आपने स्टिंग की बात की है।
सब ये चीज़ें ये चीज़ें मैं समझदार लोगों के लिए छोड़ना चाहता हूँ। वो हिडन हाथ कौन था जिसने लोगों से लोगों ने लोगों से मेरी पीठ में छुरा घोंपवाया?
हम्म।
असली अपराधी तो वो है।
हम्म।
राहुल जी, आपने स्टिंग की बात की है।
लेकिन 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 राजनीति के अंदर कुछ चीज़ों को जब आप पलट नहीं सकते हैं तो आपको थोड़ा सा किनारा करके निकलना पड़ता है।
हम्म।
हम वो बहुत शक्तिशाली लोग हैं, हम जरा किनारा करके निकल ले रहे हैं।
मैं तीन छोटे-छोटे सवाल पूछ लूं जल्दी में, क्योंकि कार्यक्रम खत्म करना है। आपने हरक सिंह रावत का सवाल टाल दिया। कुंवर प्रणव सिंह कैसे नेता हैं?
एक बात बताओ, जो व्यक्ति मूछें ऐंठता रहता हो तो कुछ तो होगा,
हम्म। कुछ तो होगा।
कुछ तो होगा।
और सुबोध उनियाल भी, उनके तो
देखिए, सुबोध उनियाल जी में मिनिस्टर मुझको अच्छा दिखाई देता है
हम्म।
और मुझे चाहे वो मेरे प्रति बहुत कटु हैं, लेकिन मैं इतना कहना चाहूँगा कि उनको मंत्री न बनाने का मुझे मलाल है।
हम्म। हम्म। मलाल है। अच्छा, चलते चलते मुझे एक बात बता दीजिएगा सर, अब जो कुछ हो रहा है जी।
और मैं एक बात कहना चाहता हूँ, हरक सिंह भी यदि वो घोड़े की तरीके से काम करे और सवार ठीक हो, तो मैंने ढाई साल उन पर ठीक सवारी गांठी और उनसे खूब काम लिया।
अच्छा, आप घुड़सवार अच्छे हैं, लेकिन आप मना कर रहे हैं ना इस बार।
और हाँ, he, he, he delivered, he delivered, लेकिन आदत घोड़े की जरा सा इधर उधर मुंह मारने की थी तो मुंह मार ही दिया।
बेलगाम हो जाते हैं। हम्म। अच्छा, अब, अ, जिस तरह के स-, अ, तमाम समीकरण सामने आ रहे हैं, हाल ही में एक आपने वीडियो देखा होगा, किशोर उपाध्याय किसी बीजेपी घर के नेता से मुलाकात करते हुए निकल रहे हैं, मीडिया ने उनको देख लिया, वो तमाम खबरें उड़ रही हैं कि किशोर उपाध्याय जी, फिर आपने भी कहा कि छुरी खरबूजे पे गिरे, खरबूजा छुरी पे गिरे।
तो मैं, मैं, मैं इस, मैं, मैं इस मामले में कमेंट नहीं करना चाहूँगा।
आप रोकेंगे नहीं किशोर उपाध्याय को?
देखिए, मेरी आज भी आपने देखा जब मैंने पार्टी में नेतृत्व की बात कही तो मैंने उनका नाम लिया।
हम्म।
वो मेरे राजनीतिक एजेंडे के एक हिस्सा थे, थे।
थे, आज क्यों नहीं?
हाँ, आप, आप हैं तब तक होते हैं जब आप विश्वास करते हैं। आज उनको मुझ पर विश्वास नहीं है। यदि मुझ पर विश्वास होता तो फिर, अ, उ-, ए, उनको नया एजेंडा अपनी राजनीति का बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि जो जिस एजेंडे पर हम काम कर रहे थे वो उनका मेरा कॉमन एजेंडा था।
आप पर विश्वास क्यों नहीं है? हम्म। आप उनको रोकेंगे नहीं बीजेपी जाने से?
मैंने कहा उनका हमारा कॉमन एजेंडा था, हमने मिल करके कुछ एजेंडे बनाए थे, उन्होंने हमारे साथ काम किया था और बहुत अच्छा काम किया था।
हम्म।
और इसलिए मैं उनके प्रश्न पर, इन सवालों पर, ये निजी उनके जो ये निजी उनके एडवेंचर हैं, इन एडवेंचर्स में मैं कोई कमेंट नहीं करना चाहूँगा।
वो आप उनको रोकेंगे नहीं,
मैं इतना, मैं, मैं इतना भर कहना चाहूँगा कि मेरी शुभकामनाएं।
आप उनको रोकेंगे नहीं।
सर आखिरी सवाल, डोईवाला से बीजेपी के दो बड़े नेता टिकट मांग रहे हैं, डोईवाला से कांग्रेस से कौन लड़ेगा?
चलिए आखिरी,
वाह यार, आपने, आप कुछ इशारा तो नहीं कर रहे हो?
मैं वही पूछ रहे थे वो,
हैं?
वही पूछ रहे थे, क्या उन दो, दो
कुछ इशारा कर रहे हो?
आप, आप इशा, आप भी इशारा कर दीजिए, आप भी कुछ
नेताओं में से एक नेता कांग्रेस से लड़ेगा?
ना, मैंने कहा,
इशारा कर, हमारे लिए कुछ हो जाएगा, इशारा कर दीजिए आप।
मैं, आप चाहते हो मैं होशियार बंदर बनूं कि दो बिल्लियां लड़ रही हैं?
<laughs> हैं, बिल्लियां लड़ रही हैं।
हैं?
अच्छा, आखिरी सवाल मैं सु-, एक सवाल भी है, हाँ सवाल भी है और चलते चलते गुजारिश भी है।
अरे आपके प्रश्न का उत्तर दे दिया मैंने।
हरीश रावत जी ने कहा मैं चाहता हूं कि बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा बने। बिल्कुल सही है, उत्तराखंड में बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा बने। क्या हरीश रावत जी ने जो चुनौती त्रिवेंद्र सरकार, धामी सरकार को दी है, क्या वो चुनौती खुद स्वीकार करेंगे कि हरीश रावत कहेंगे कि मैंने अपने कार्यकाल में इतनी नौकरियां दी, अब धामी सरकार सामने लेकर आया, अगर सच है या झूठ है विभाग अनुसार ये जारी कर सूची
मैं मैं तो मैं तो उनको चुनौती दे चुका हूँ कि मैंने बत्तीस हजार को सरकारी नौकरी दी।
विभाग अनुसार जारी करेंगे आप?
मैं विभाग, बिल्कुल विभागानुसार हमने कई बार जारी किया है और मैंने ही जारी नहीं किया है।
हम्म
मेरे समय में जो है आईटीआई एक्टिविस्ट ने एक वो लगाई थी और उसके जवाब में विभाग ने कहा, सरकार ने कहा, और मेरी सरकार ने नहीं, त्रिवेंद्र सरकार ने कहा कि 2017 में कि मार्च के महीने में जो बेरोजगारी की वार्षिक वृद्धि दर थी उत्तराखंड के अंदर वो 1.5 परसेंट थी और आज कभी तैंतीस तक पहुंच जा रही है, कभी तेईस तक पहुंच जा रही है।
रावत जी,
आज भी देश के अंदर अठारहवें उन्नीसवें नंबर पर सर्वाधिक बेरोजगारी उत्तराखंड के अंदर है। तो ये जो बेरोजगारी की वृद्धि दर है और आज सबसे ज़्यादा शिक्षित बेरोजगार प्रतिशत वार उत्तराखंड के अंदर है, पूरे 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 देश के अंदर।
अपनी कलम से कितनों को रोजगार देंगे आप?
मैंने मैं वही कह रहा हूँ, मैंने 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 बत्तीस हजार को दिया और अब के पहले ही साल के अंदर मैं जो अट्ठाईस हजार रिक्त पड़े हुए पद है उनकी भर्ती की प्रक्रिया प्रारंभ कर दूंगा।
आपकी पहली कलम चलेगी, इस बार कितनों को रोजगार देंगे आप? आप कितना देंगे? आपने मेरे सवाल का जवाब दे दिया जो मैंने आपसे पहले पूछा था, आपने वो जवाब दे दिया कि मैं बनूंगा तो मैं पहली कलम पे ये चलूंगा।
<coughs> क्या?
Thank you so much.
मैं मैं यही नहीं करूंगा, मैं यही नहीं करूंगा।
रावत जी आपने एक कसम खाई थी।
मैं तीन सैद्धांतिक निर्णय लूंगा, तीन चार, एक सैद्धांतिक निर्णय लूंगा कि हर साल उत्तराखंड के अंदर हम सात से दस प्रतिशत अतिरिक्त पद सृजित करें
हम्म
ताकि कंटिन्यूएशन रहे भर्तियों का, उनका नौकर रोजगार के लिए ज़्यादा भटकना न पड़े। दूसरा, मैं स्वरोजगार में टीनी और छोटे उद्यमों को प्रोत्साहित करूंगा, जिससे जो फैमिली फैमिली इंडस्ट्री को मैं रोज फैमिली आधारित रोजगार इंडस्ट्री को मैं प्रोमोट करूंगा। बेरोजगारी भत्ता दूंगा यदि तीन साल में नौकरी नहीं दे सका। और जो सबसे बड़ा निर्णय लूंगा, उत्तराखंड के अंदर इन्वेस्टमेंट जितना भी होगा, सेक्रेटरी को इन्वेस्टमेंट का प्रस्ताव पेश करते वक्त ये सर्टिफाई करना पड़ेगा कि इससे इतना रोजगार सृजित होगा, ताकि राज्य के अंदर राज्य के अंदर रोजगार सृजन राज्य की पहली प्राथमिकता बन सके।
हो। बस
मैं जिस तरीके से गैरसैंण में विधानसभा भवन बना करके मैंने सबके लिए ज़रूरी कर दिया कि सब गैरसैंण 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 कहें, तो वैसे ही शैली मेरे मेरे बाद जो आएंगे उनको उत्तराखंड में रोजगार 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 का गीत गाना ही पड़ेगा।
पत्थर तो बहुगुणा जी ने लगवाया, आप कह रहे हैं कि मेरे को क्रेडिट
आपने एक शपथ ली थी जिस टाइम मुख्यमंत्री बने आप के केदारनाथ में जो त्रासदी हुई है, इतना तक उनके सबके सर पे छत ना डाल दूं, इतना तक मुख्यमंत्री आवास में नहीं घूमूंगा। तीन साल आप बीजापुर गेस्ट हाउस में रहे।
नहीं, मैं एक आध डेढ़ साल तो मैं शौकिया रह गया,
आगे के
शौकिया रहे।
मैंने तो डेढ़ ही साल में दे दिया था सबको आवाज़।
हम्म, ठीक,
आप, मैं आपसे एक चुनौती के तौर पर कह रहा हूँ, आप खोजी जर्नलिस्ट के तौर पर चले जाइए।
हम्म,
2013 की आपदा से कोई प्रभावित ऐसा नहीं है जिसकी हमारी सरकार ने मदद नहीं की।
थैंक यू सो मच, आपने इतने बिजी शेड्यूल से News World India के लिए वक्त निकाला, बहुत बहुत शुक्रिया रावत जी आपका। तो ये थे हमारे साथ सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत, जिन्होंने बेबाक अंदाज से अपने बातों को रखा और सीधे तौर पर उन सवालों के जवाब दिए जिन सवालों को लेकर इस वक्त उत्तराखंड की आवाम भी संशय में थी। तो अगली बार होगी एक बार फिर से नई शख्सियत से मुलाकात। मुझे दीजिए इजाजत और मेरे सहयोगी अजीम को दीजिए इजाजत।
एक, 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 एक टाइम पर।
नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।